दूसरा होता है परिसीमन आयोग। परिसीमन आयोग का क्या कार्य है या क्या है? कौन से क्षेत्र निर्वाचित होंगे? कौन से क्षेत्र आरक्षित होंगे? ये कौन तय करता है? किस आधार पर निर्णय लिया जाता है कि यह क्षेत्र अनुसूचित जाति के लिए होगा आरक्षित, यह अनुसूचित जनजाति के लिए, या ये सामान्य के लिए, या भविष्य में यदि महिलाओं का आरक्षण का प्रावधान हुआ तो ये सीट महिलाओं के लिए आरक्षित होगी, ये कौन तय करेगा और उस तय करने का आधार क्या है? इसे तय करने के लिए एक स्वतंत्र संस्था है जिसका नाम है परिसीमन आयोग। परिसीमन आयोग। राष्ट्रपति परिसीमन आयोग का गठन करते हैं, ये इसकी बहुत अहम ज़िम्मेदारी है। और परिसीमन आयोग जो है वो चुनाव आयोग के साथ मिलकर ये सब बातें तय करता है, क्योंकि चुनाव आयोग की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है चुनाव में, बल्कि चुनाव आयोग चुनाव करवाने के लिए सर्वे सर्वा है। तो उसकी सहमति या उसकी सुझाव, उसके परामर्श अत्यधिक ज़रूरी है परिसीमन आयोग को लिए। इसका गठन जो होता है वो पूरे देश में निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा तय करने के लिए किया जाता है। सीमांकन, सीमांकन से अर्थ क्या है? निर्वाचन क्षेत्र, एक लोकसभा की सीट के लिए कितना क्षेत्र उस सीट के, उस क्षेत्र के तहत आएगा, कौन-कौन लोग उस क्षेत्र के मतदाता माने जाएँगे, उसकी सीमा क्या होगी, क्योंकि इसकी सीमा के बाद दूसरे निर्वाचन क्षेत्र की सीमा शुरू हो जाएगी। बाउंड्री, इसका अर्थ है बाउंड्री। तो पूरे देश में निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा खींचने के लिए इसका निर्धारण होता है, इसका निर्माण होता है। प्रत्येक राज्य में आरक्षण के लिए निर्वाचन क्षेत्रों का एक कोटा जो उस राज्य में अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति की संरचना देख कर तय होता है। कितनी अनुसूचित जाति है, कितनी अनुसूचित जनजाति है उस राज्य में। राज्य में जाति अनुसूचित जनजाति की संख्या को देखकर फिर क्षेत्र का सीमांकन होता है, ये याद रखेंगे। वो इसलिए जरूरी है कि ऐसा ना हो जाए कि क्षेत्रों का सीमांकन इस तरीके से हो कि हर जगह अनुसूचित जनजाति जनजाति के लोगों की संख्या बड़ी कम हो, वे अल्पसंख्यक में रहें और इतने अल्प रहें कि वो प्रभाव न कर पाएं। तो इससे बचने के लिए ये सुनिश्चित किया गया है कि पहले अनुसूचित जाति जनजाति की संख्या देखी जाए उस राज्य में और फिर कोटा तय किया जाए कि इस राज्य में कितनी सीटें निर्धारित या आरक्षित होंगी।
जिन निर्वाचन क्षेत्रों में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या सबसे ज़्यादा, उसे आरक्षित कर दिया जाता है। अनुसूचित जातियों के मामले में परिसीमन आयोग दो बातों पर और ध्यान देता है। जनजाति में तो केवल एक बात, सबसे ज़्यादा संख्या तो उसे आरक्षित कर दो। आरक्षित कर दो से अर्थ, वहाँ पर केवल अनुसूचित जनजाति का ही उम्मीदवार खड़ा हो सकता है, या कोई भी दल अपना यदि उम्मीदवार खड़ा करना चाहता है तो वह उम्मीदवार केवल अनुसूचित जनजाति का ही होगा और किसी का नहीं। ये आरक्षण कहलाता है अनुसूचित जनजाति का। अब अनुसूचित जाति के मामले में दो शर्तें और हैं। आयोग उन निर्वाचन क्षेत्रों को चुनता है जिसमें अनुसूचित जाति का अनुपात ज़्यादा हो, लेकिन वह निर्वाचन क्षेत्रों को राज्य के विभिन्न भागों में फैला देता है, ताकि अनुसूचित जातियों का पूरे देश में जो स्वरूप है वो बिखराव जैसा है और उनका बिखराव समरूप है। तो जैसे अनुसूचित जनजाति के मामले में एक क्षेत्र को अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित कर देता है, अनुसूचित जाति के मामले में ऐसा नहीं, पूरे राज्य में फैला देगा उनकी संख्या को। और वो इसलिए कि अनुसूचित जाति के जो लोग हैं वो पूरे देश में फैले हुए हैं समान रूप से। ऐसा इसलिए कि अनुसूचित जाति का पूरे क्षेत्र में बिखराव है और जब कभी भी परिसीमन का काम होगा तो इन आरक्षित क्षेत्रों में कुछ परिवर्तन हो जाता है, बस। निर्वाचन क्षेत्रों में कुछ परिवर्तन हो जाता है, बाकी कुछ नहीं। इनके निर्वाचन आरक्षित क्षेत्रों में बदलाव जनजाति अनुसूचित जाति की बात कर रहा हूं मैं। तो इस प्रकार अनुसूचित जाति जनजाति के संबंध में सीमा निर्धारण कैसे होता है चुनाव क्षेत्रों का और आरक्षण कैसे होता है उन लोगों के लिए, यह भी अब हम समझ गए। अब हम आते हैं अगले बिंदु पर, चुनाव संबंधी, जो बहुत महत्वपूर्ण है और वह है स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव। इसके क्या मायने हैं? किसी भी चुनाव की कसौटी यह है कि वह चुनाव निष्पक्ष हो, स्वतंत्र हो, किसी के दबाव में न हो, किसी से प्रभावित होकर न हो। यदि हम लोकतंत्र को एक जमीनी हकीकत बनाना चाहते हैं, यदि हम लोकतंत्र को वास्तव में सच्चाई में देखना चाहते हैं, वास्तव में लोकतंत्र चाहते हैं, तो जरूरी है कि चुनाव प्रक्रिया निष्पक्ष हो, पक्षपात न हो, किसी भी आधार पर पक्षपात न हो। दलगत राजनीति से उठकर अधिकारी और मतदाता कार्य करें और साथ ही निष्पक्षता के साथ साथ जरूरी है पारदर्शिता, ट्रांसपेरेंसी, निष्पक्षता और पारदर्शिता। ये दो बहुत अहम तत्व हैं एक सफल लोकतंत्र के लिए।
इसलिए चुनाव प्रणाली ऐसी होनी चाहिए जिससे मतदाता जो हैं, उनकी जो आकांक्षाएँ हैं, वो चुनाव परिणामों में न्यायपूर्ण ढंग से व्यक्त हो सके। न्यायपूर्ण ढंग से व्यक्त होने का मायने क्या? कि मतदाताओं को लगे कि जो बहुमत के जो विचार हैं या बहुमत जिसके पक्ष में नज़र आता है, वास्तव में वही यहाँ का प्रतिनिधित्व कर रहा है। किसी तरह की हेरा फेरी की गुंजाइश ना हो, मतगणना में किसी तरह की गड़बड़ी की गुंजाइश ना हो, वे अधिकारी जो चुनाव की प्रक्रिया में प्रारंभ से लेकर अंत तक, चुनाव के परिणामों की घोषणा तक चुनाव की प्रक्रिया में जुड़े हुए हों, वे लोग निष्पक्ष होकर अपना कार्य कर रहे हों और तत्कालीन सरकार या किसी कैंडिडेट उम्मीदवार के दबाव में न हो। भारत में चुनाव को स्वतंत्र रखने के लिए, निष्पक्ष रखने के लिए और ट्रांसपेरेंट रखने के लिए जो जितने भी पद हैं, उन पदों के लिए विभिन्न चुनावी प्रक्रिया का प्रयोग किया गया है, विभिन्न तरीकों को अपनाया गया है। लोकसभा और राज्यसभा के लिए फर्स्ट पास द पोस्ट प्रणाली, लोकसभा और विधानसभा के लिए जहां फर्स्ट पास द पोस्ट प्रणाली, वहीं राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा और विधान परिषद के सदस्यों के लिए आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली, जिसका हम पूर्व में जिक्र कर चुके हैं, बारंबार कर चुके हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यासी वन, एटी वन वन और वन सेवेंटी वन, इसके तहत भारत में लोकसभा और राज्यसभा, भारत में लोकसभा और राज्य में विधानसभा, इसके लिए प्रत्यक्ष चुनाव की व्यवस्था की गई है। प्रत्यक्ष चुनाव मतलब जनता अपने प्रतिनिधि को चुनती है स्वयं, ये प्रत्यक्ष कहलाता है। तो चुनावी प्रक्रिया पर अब हम आ रहे हैं और उसके लिए कुछ जो महत्वपूर्ण अर्हताएं हैं उनको समझ रहे हैं। यदि हम भारत के पूरी चुनावी प्रक्रिया की बात करें, चुनाव प्रणाली की, तो तीन सिद्धांत हैं भारत में जो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने का मादा रखते हैं। इन सिद्धांतों के आधार पर यह सुनिश्चित किया गया है कि यहाँ के चुनाव ट्रांसपेरेंट हों, स्वतंत्र हों और निष्पक्ष हों। वे तीन सिद्धांत कौन से हैं? वे तीन बातें कौन से हैं जो सुनिश्चित करती हैं कि हमारा चुनाव वास्तव में लोकतंत्रीय चुनाव हो, वास्तव में निष्पक्ष चुनाव हो। परिणाम जो भी आए, पर निष्पक्ष हो। वे तीन सिद्धांत हैं। पहला, सार्वभौमिक मताधिकार। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, वयस्क। दूसरा, चुनाव लड़ने का अधिकार। और तीसरा, स्वतंत्र निर्वाचन आयोग। पहले का ताल्लुकात है उम्मीदवारी से पहले का ताल्लुकात है जनता से। किनको मताधिकार? कौन मत डालेगा? दूसरे का ताल्लुकात है किनको मत डालेगा या जिन्हें चुनाव लड़ने का अधिकार है, यानी उम्मीदवार। पहला जनता, दूसरा उम्मीदवार और तीसरा चुनाव आयोग, निर्वाचन आयोग जो स्वतंत्र हो, जो इन दोनों की निष्पक्षता, इन दोनों के सामंजस्य से सुनिश्चित करे कि चुनाव निष्पक्ष हों। इन सिद्धांतों में हम पहले सिद्धांत पे आते हैं, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार अर्थात universal adult franchise. Universal adult franchise बहुत महत्वपूर्ण शब्द है। किसी भी देश की शासन व्यवस्था इसी के आधार पर लोकप्रिय होती है। कितना यूनिवर्सल है, कितने ज़्यादा लोगों को मत का अधिकार है, मत का अधिकार कितने लोगों तक सीमित रखा गया है, मत के अधिकार के दायरे में कितने कम लोग हैं या कितने ज़्यादा लोग हैं, ये तय करता है मताधिकार की लोकप्रियता को, वयस्क मताधिकार की लोकप्रियता को। प्रोफेसर हेलेन लास्की, जिनका ज़िक्र बारंबार आता है, उन्होंने कहा है कि वयस्क मताधिकार का कोई विकल्प नहीं। There is no alternative to adult franchise, कोई इसका ऑल्टरनेटिव है ही नहीं। बीसवीं शताब्दी का दूसरा दशक, अर्थात 1920-30 से यदि बात करें तो उस समय किसी भी देश में वयस्क मताधिकार का प्रावधान नहीं था। 1920-30 के आसपास तक किसी भी देश में वयस्क मताधिकार का प्रावधान नहीं था। इसका मतलब इंग्लैंड में भी नहीं था, जो 1686 से जहां पर आधुनिक लोकतंत्र चल रहा था। अमेरिका में भी नहीं था, जो 1775-76 से स्वतंत्र देश के नाते एक बहुत बड़ा लोकतंत्र था। वहाँ भी एडल्ट फ्रेंचाइज नहीं था, वयस्क मताधिकार वहाँ भी नहीं था। सबसे पहले वयस्क मताधिकार, और वो भी सार्वभौम, कहाँ लागू हुआ? आपको आश्चर्य होगा जानकर, उस देश में लागू हुआ जिस देश ने सबसे बड़ा, सबसे क्रूर, खतरनाक तानाशाह दिया, यानी हिटलर। उसका देश जर्मनी। जर्मनी ने सन 1919 में अपने संविधान में इसका प्रावधान किया, सार्वभौम मताधिकार 1919। और 1924-25 में हिटलर का प्रादुर्भाव होता है और 1933 आते आते हिटलर तानाशाह बन जाता है, दुनिया के लिए बड़ा खतरा बन जाता है, विश्व युद्ध का कारण बन जाता है। तो क्या इस चुनावी प्रक्रिया में कहीं पर हम तानाशाही प्रवृत्ति को बढ़ता देखते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। इन दोनों के बीच में कोई संबंध नहीं। ये एक कोइंसिडेंस है कि 1919 में सार्वभौम मताधिकार की शुरुआत जर्मनी से होती है और उसके पश्चात दूसरे देशों ने इसको अपनाया और बखूबी अपनाया। सन सन 1919 में ही अमेरिका, 20 में स्वीडन, 28 में इंग्लैंड, सोवियत संघ में 1936, फ्रांस में 1945, इटली में 1948, स्विट्जरलैंड में 1973। अब देखिए, जिन देशों के नाम मैंने लिए और वर्ष बताया, वयस्क मताधिकार का वर्ष, तो आप एक बड़ी रुचिकर चीज देखेंगे। ये देश को स्वतंत्र हुए अनेक वर्ष हो गए थे, सौ सौ दो दो सौ वर्ष हो गए थे, लेकिन इनको वयस्क मताधिकार देने में, जनता को वयस्क मताधिकार देने में कई वर्ष लग गए। पचास से लेकर सौ वर्ष के का अंतर आया। अमेरिका जहां 1775-76 में स्वतंत्रता हो गई थी, वहां पे वयस्क मताधिकार की बात यदि करें तो वास्तव में वयस्क मताधिकार वहां पर 1919 में आया, लेकिन वह भी अपने पूरे रूप में नहीं। ब्लैक्स को, जिन्हें नीग्रोस कहते थे, उन्हें ये अधिकार नहीं थे। भारत में तो स्वतंत्रता के साथ ही वयस्क मताधिकार आ गया। ये भारत के संविधान निर्माताओं की एक बहुत बड़ी आ, वो सफलता थी और बहुत बड़ा उनका योगदान है कि उन्होंने स्वतंत्र देश को, स्वतंत्र होते ही इतने अशिक्षित देश को, उसमें कोई उन्होंने कटौती नहीं की और सबको वयस्क मताधिकार का अधिकार दिया।
आज के प्रजातांत्रिक युग में इस बात को सबने स्वीकार किया है कि सभी नागरिकों को मत देने का अधिकार दिया जाए। ये आज यूनिवर्सल ट्रुथ है, जिसकी शुरुआत कभी 1919 से हम देखते हैं। वो आज 100 साल आते आते 2020 आते आते अब सभी देश कमोबेश इस बात को मानने लगे हैं कि वयस्क मताधिकार ही सही तरीका है। हाँ, वयस्कता की आयु को लेकर थोड़ा 19-20 का अंतर हो सकता है। वयस्क किसे माना जाए, वयस्कता की आयु को लेकर अंतर है। हर राज्य में वयस्कता की आयु सीमा अलग अलग है और ये जो आयु सीमा है ये अलग अलग देश अपना स्वयं तय करते हैं। भारत की स्थिति में यदि हम बात करें तो भारत में वयस्कता की आयु संवैधानिक प्रावधान के तहत 1950 में 21 वर्ष थी, जो अब 18 वर्ष हो गई है। एक 18 वर्ष का बालक टीनेज वयस्क माना गया है और मतदान कर सकता है। देश की राजनीतिक व्यवस्था में ये निर्णय कर सकता है कि कौन उसका प्रतिनिधि बने, आदि आदि। भारत, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, अमेरिका, रूस और ब्रिटेन, यहाँ पर भी 18 वर्ष की आयु को वयस्क माना गया है, स्त्री और पुरुष दोनों के लिए। जबकि कुछ देश हैं जहाँ 25 वर्ष की आयु को वयस्क माना गया है, उसमें जापान आता है, हॉलैंड, डेनमार्क, ऐसे कुछ देश हैं जहाँ पर 25 वर्ष के स्त्री पुरुषों को वयस्क माना गया। भारत में सन 88 में 21 वर्ष की आयु थी। नवासी में इकसठवां संशोधन होता है, सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट 1989। याद रखेंगे, ये आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप में से अधिकतर लोग उस 18 वर्ष की दहलीज पर हो जब आप अगले चुनाव में मतदान के पात्र हो जाओगे। अगले लोकसभा चुनाव या विधानसभा चुनाव में आप में से अधिकतर लोग इसकी पात्रता रखेंगे। इसलिए आप विशेष जानें कि आपको इस की संवैधानिक पात्रता इकसठवें संशोधन के माध्यम से मिली, जो 1989 में हुई। यहाँ ये बात समझने की है कि किसी भी देश में रहने वाले सभी लोगों को वयस्क मताधिकार नहीं मिलता, या सभी वयस्क लोगों को मताधिकार हो ऐसा नहीं है। ये बात याद रखें।
जब वयस्क मताधिकार की बात होती है तो उसमें कुछ लोग इस अधिकार से किसी कारणों से वंचित भी हो जाते हैं। पागल, जो घोषित पागल हो, दिवालिया हो, अपराधी हो, विदेशी हो, ये मताधिकार से वंचित रहते हैं। इन्हें वयस्क मताधिकार के तहत मत देने का अधिकार नहीं रहता। मैंने बताया कि भारत एकमात्र ऐसा देश या एकमात्र उन चंद देशों में जिसने स्वतंत्रता के साथ ही वयस्क मताधिकार की घोषणा कर दी और इस तरह सच्चे लोकतंत्र की नींव रखी जाने में बहुत बड़ा योगदान हुआ। उसी प्रकार भारत में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार हेतु भी प्रयास किए गए। मैंने आपको बताया कि पागल, दिवालिया, अपराधी या विदेशी इन लोगों को मत का अधिकार नहीं है। भारत की स्थिति क्या है? इस मामले में भी भारत अलग है। तो अब हम पढ़ रहे हैं भारत में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार हेतु योग्यताएँ। पहला, आयु सीमा देश के कानून के अनुसार, जो वर्तमान में 18 वर्ष। दूसरी योग्यता आवासीय योग्यता है। पहली तो उम्र की योग्यता हो गई, दूसरी आवासीय योग्यता। आवासीय योग्यता के मायने हैं कि वह व्यक्ति एक निश्चित समय पर, निश्चित समय तक उस निर्वाचन क्षेत्र में निवास किया हो, एक निश्चित समय तक उस निर्वाचन क्षेत्र में निवास किया हो, तो आवासीय संबंधी योग्यता हो गई। तीसरी, कोई गंभीर अपराध ना हो या उसके लिए दंडित ना किया गया, कोई गंभीर अपराध के लिए दंडित ना किया गया हो, यानी कोर्ट में केस गया हो, पेशी होती रही हो, लेकिन अंततः निर्णय उसके पक्ष में आया हो, सजा ना मिली हो, तो वो अपराधी नहीं होगा। इसका मतलब वो मताधिकार से वंचित नहीं होगा, अन्यथा हो जाएगा। चौथा, क्योंकि यह अधिकार एक राजनैतिक अधिकार है, इसे केवल उन देशों के नागरिकों को ही मिलता है, विदेशियों को नहीं। तो चौथी पात्रता है नागरिकता की, वह भारत का नागरिक हो, भारत का नागरिक हो। और पांचवी पात्रता पागल, दिवालिया, भ्रष्ट, असंवैधानिक आचरण के कारण मताधिकार से वंचित न किया गया हो। इस प्रकार हम देखते हैं कि भारत के मामले में शिक्षा संबंधी कोई पात्रता, योग्यता मताधिकार के लिए जरूरी नहीं है। भारत के मामले में धन या अर्थ संबंधी, प्रॉपर्टी संबंधी कोई पात्रता नहीं है।
भारत के संबंध में रंग संबंधी कोई पात्रता, अपात्रता का ज़िक्र नहीं है और भारत में जाति या धर्म या मेल फीमेल के आधार पे भी, स्त्री पुरुष के आधार पे भी, लिंग के आधार पे भी कोई अन्यथा अंतर नहीं है। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इंग्लैंड और अमेरिका जैसे देश जो लोकतंत्र की नींव माने जाते हैं, उन देशों में भी स्त्री पुरुषों का लिंग भेद बहुत समय तक रहा मताधिकार के मामले में। गोरे काले का रंग भेद मताधिकार से कालों को बहुत समय तक वंचित रखा। शिक्षा का भेद मताधिकार से कई लोगों को वंचित रखा। और तो और प्रॉपर्टी का भेद, संपत्ति होना इतना ज़रूरी था अमेरिका में मतदान के लिए आवश्यक था, आदि आदि। भारत में ऐसा कुछ नहीं था। भारत में शिक्षा, धर्म और संपत्ति, लिंग, ये आधार तो हो ही कभी नहीं रहे भारत में। ये भारत के मताधिकार की एक बहुत बड़ी खासियत है। भारत के संविधान की धारा 325 या 326 में वयस्क मताधिकार की बात की गई है और इसके अनुसार प्रत्येक स्त्री और पुरुष, प्रत्येक स्त्री और पुरुष जो 18 वर्ष पार कर लिया हो और पागल, दिवालिया, असंवैधानिक आचरण या अपराध दंडित ना हो, वह मताधिकार का अधिकारी है। भारत में ये अधिकार प्रत्येक नागरिक को धर्म, जाति, भाषा, क्षेत्र, लिंग, इन सब के भेदभाव से हटकर बिना मत देने का अधिकार, मतलब इन सबसे हटकर इनको मत देने का अधिकार दिया गया है और ये सब मुद्दे मताधिकार के मामले में कोई मायने नहीं रखते।